Hello class, good morning, welcome to the Study Official. आज हम इस टाइप के क्वेश्चन करने वाले हैं जिसमें ए और बी की वैल्यू फाइंड करनी होती है। ये रेशनलाइजेशन का क्वेश्चन है और जिसमें हम रेशनलाइज करने के बाद ए और बी की वैल्यू फाइंड करते हैं, उसमें कुछ रूट लगा होता है और कहीं पर रूट नहीं लगा होता है। तो चलिए इस टाइप के क्वेश्चन समझते हैं कैसे करते हैं। तो देखिए ये आपका क्वेश्चन है और यहाँ पर ये ए है और ये बी है। इसमें हमको फाइंड क्या करना है, ए की वैल्यू फाइंड करनी है और बी की वैल्यू फाइंड करनी है। यही क्वेश्चन है जिसमें ए और बी की वैल्यू फाइंड करनी है। तो इस टाइप के क्वेश्चन किस तरीके से करते हैं, चलिए मैं आपको समझाता हूँ। देखिए पहले तो क्या किया हमने, क्वेश्चन को नोट डाउन कर लिया। ये क्वेश्चन है हमारा, ये नोट डाउन कर लिया। उसके बाद इसका रैशनलाइजेशन कर दिया। रैशनलाइजेशन के लिए क्या करते हैं, देखिए डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है टू प्लस रूट फाइव आपको दिख रहा है। इसी को मैंने क्या किया, यहाँ पर और यहाँ पर मल्टीप्लाई कर लिया। बस इसका साइन जो बीच में दिख रहा है आपको प्लस वाला, यहाँ पर मैंने माइनस कर दिया है क्योंकि माइनस हो जाता है, साइन जो है वो चेंज हो जाता है। अगर नीचे माइनस होता है तो ऊपर प्लस होता है। ठीक, ये ये चीज़ कर ली हमने। उसके बाद राइट साइड वाला as it is note down कर लिया। उसके बाद क्या करते हैं, ऊपर वाला आप देख लीजिए, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट बिल्कुल सेम है। अगर हम ज-, जानते हैं कि x है और इंटू में x है, तो दोनों को अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो x स्क्वायर हो जाता है क्योंकि x x जो है वो सेम है। तो यहाँ पर आप देखिए टू माइनस रूट फाइव है और दूसरे ब्रैकेट में भी टू माइनस रूट फाइव है ऊपर न्यूमरेटर में, तो उसकी पावर यहाँ पर वन छुपी हुई, यहाँ पर वन छुपी हुई, तो वन वन कितना हो जाता है, टू हो जाता है, जो कि मैंने यहाँ पर लिख रखा है। और नीचे आप डिनोमिनेटर में देख रहे होंगे, यहाँ पर ये आपको दिख रहा होगा डिनोमिनेटर में ये वाला पार्ट, ठीक है। तो एक में लिखा हुआ ए प्लस बी और एक में लिखा हुआ ए माइनस बी, और हम जानते हैं कि ए प्लस बी और ब्रैकेट में अगर आपका लिखा हुआ है ए माइनस बी, तो ये होता है आपका A square minus B square, ऐसा होता है। तो यहाँ पर मैंने नीचे ये वाली आइडेंटिटी अप्लाई कर दी है और राइट साइड वाला जैसा था वैसे ही नोट कर दिया है, ठीक है। इसके आगे बढ़ते हैं, देखिए यहाँ पर देखते हैं, उसके बाद A square plus B square minus two A B, ये A plus B sorry A minus B whole square वाली प्रॉपर्टी है जो कि मैंने यहाँ पर लिख रखी है, आप देख रहे हैं। इसको अप्लाई कर दिया है यहाँ पर ऊपर न्यूमरेटर में, क्योंकि ऊपर स्क्वायर बन गया था हमारा। और डिनोमिनेटर में देखिए आप A square minus B square apply किया था, तो यहाँ पर आपका आ गया है फोर और यहाँ पर आ गया फाइव, ठीक है। उसके बाद हम क्या करते हैं, राइट साइड वाला जैसा था वैसे ही फिर यहाँ पे नोट कर लिया, यहाँ पर भी हमने ऐसे ही नोट डाउन कर लिया था। उसके बाद हम करते हैं टू का स्क्वायर, यहाँ पे देखिए इस टू का स्क्वायर किया तो यहाँ पे फोर आ गया, और इस रूट फाइव का किया तो यहाँ पर फाइव आ गया, ठीक है, इतना आ गया। उसके बाद इसको टू टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे फोर आ गया और रूट फाइव आ गया, इस वाले टर्म को देखिए, ठीक। अब नीचे जाते हैं इस वाले स्टेप में देखते हैं, तो फोर और फाइव को ऐड किया तो नाइन हो गया, और उसके बाद यहाँ पर हम देखेंगे फोर रूट फाइव हो गया, जो आपको ये दिख रहा है। राइट साइड वाला जैसा था वैसे ही नोट डाउन कर लिया। उसके बाद डिनोमिनेटर में आपको दिख रहा होगा माइनस वन, डिनोमिनेटर में आपको क्या दिख रहा होगा, माइनस वन दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ पर तो जो ये आपको माइनस वन दिख रहा है, ये वाला, ये वाला माइनस वन दिख रहा है, इसको देखिए पहले समझा देता हूँ आपको। अगर आपका लिखा हुआ है आंसर आ गया आपका फाइव, ठीक, और नीचे लिखा माइनस वन, तो इसको आप लिख सकते हैं माइनस फाइव, ओके। अगर आपका लिखा हुआ है ऊपर माइनस सिक्स और नीचे लिखा हुआ है माइनस वन, तो आप क्या करेंगे, ऊपर लिख देंगे सिर्फ सिक्स। क्यों? क्योंकि माइनस माइनस वाला कट जाता है, ठीक। तो यहाँ पर मैंने आपको इसलिए समझाया है कि देखिए पहले इसको इरेज कर देता हूँ। हाँ, मैंने इसलिए आपको बताया यहाँ पर क्योंकि जो माइनस वन है जब ऊपर जाएगा तो नाइन को माइनस कर देगा और इसको प्लस कर देगा, ठीक, इस बीच वाले को प्लस कर देगा। तो जब ऐसा केस हमें मिल जाएगा तो इस वाले टर्म को हम पहले लिख देंगे जो कि मैंने पहले लिख दिया है, और माइनस नाइन वाले टर्म को बाद में लिख देंगे जो कि मैंने पीछे लिख दिया है। तो ये चीज़ आई थिंक अब आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। और राइट साइड वाला जो हमारा है इसको मैंने ऐसे ही नोट डाउन कर लिया। फिर जब मैंने इस फॉर्म में लिख दिया है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पहला टर्म ये वाला है हमारा और यहाँ पर पहला टर्म ये वाला है। तो जब इन दोनों को कंपेयर करेंगे तो हम क्या लिख लेंगे, ए अंडर रूट फाइव और इज इक्वल्स टू में लिख लेंगे फोर अंडर रूट फाइव, ठीक। अब यहाँ पे हम कंपेयर कर रहे हैं बोथ साइड, ठीक। कंपेयर करने के बाद कुछ ऐसा लिखेंगे तो ये वाला फाइव ये इस फाइव से कट जाएगा और ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर आएगी, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। ए की वैल्यू कितनी है, ये फोर है, इक्वल लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे फोर है। उसके बाद आप बी की वैल्यू देखेंगे तो बी से जब कंपेयर करेंगे तो बी इस साइड में देखेंगे आप, इसमें बी है और यहाँ पर माइनस नाइन है यहाँ पर, ठीक है। तो बी की वैल्यू माइनस नाइन आ जाएगी, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। आई थिंक आपको समझ में आ गया हो, कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें ज़रूर कमेंट करिएगा। थैंक यू आप सभी का हमारा वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।